हेलो एवरीवन, जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग स्पोर्ट करंट अफेयर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पेरिस ओलंपिक 2024 के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें एक ही वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ पेरिस ओलंपिक 2024 के करंट अफेयर के अलावा हम लोग पूरा इससे रिलेटेड ओलंपिक से रिलेटेड स्टैटिक जीके को भी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस टॉपिक से आने वाले सभी एग्जाम में लगभग दो या तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई? तो ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत होती है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक के तैंतीसवें संस्करण यानी कि 2024 के ओलंपिक का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो इसका जो आयोजन हुआ है ये पेरिस में हुआ है, इसलिए इसका नाम पेरिस ओलंपिक 2024 भी पड़ा है। अगला है, पेरिस ओलंपिक 2024 में किस भारतीय खिलाड़ी ने पहला पदक जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला पदक जो जीता है किसने जीता है? ये मनु भाकर जी ने जीता हुआ है। इसका डिटेल देखते हैं। पेरिस ओलंपिक में मनु भाकर ने भारत के लिए पहला पदक जीता है। उन्होंने जो इतिहास रचा है ये कांस्य पदक जीता हुआ है उन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग में। ठीक है, तो खेल कौन सा है? 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग में उन्होंने ये कांस्य पदक जीता हुआ है। और उसके बाद ही एक और मेडल उन्होंने जीता हुआ है, यानी कि टोटल एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय एथलीट बन गई हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आ सकता है एग्जाम में। अगला है, निम्नलिखित में से किस खेल को 2024 के ओलंपिक में पहली बार शामिल किया गया है? यानी इस बार जो है कौन से खेल को पहली बार शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है ब्रेक डांसिंग को। ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने समय में होता है? तो आपको ध्यान रखना है, ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है ये हर चार वर्ष में इसका आयोजन किया जाता है। 2024 पेरिस ओलंपिक का मैस्कॉट यानी कि शुभंकर क्या है? ठीक है, तो इसका जो शुभंकर ध्यान रखना क्या है, ये हो जाएगा आपका ओलंपिक फ्रिज। इसका अगर इतिहास देखें हम लोग तो पेरिस 2024 के शुभंकर का नाम ओलंपिक फ्रिज है, जो ट्रेडिशनल स्मॉल फ्रिजियन कैप पर आधारित है। ये आप लोग इसमें इमेज देख पा रहे होंगे। तो यही जो आपका इसका है शुभंकर है। इसके नाम और डिजाइन को स्वतंत्रता के प्रतीक के रूप में चुना गया था। पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत की पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता और स्पेन पर दो एक की जीत में दोनों गोल किसने किए थे? तो इसमें दो दो क्वेश्चन है, तो आपको पहली बात ध्यान रखना है कि पुरुष हॉकी टीम ने जो पदक जीता हुआ है कांस्य पदक जीता हुआ है और किसने गोल किया था? तो हरमनप्रीत सिंह ने किया था, जो यहाँ के कप्तान भी हैं इस टीम के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ओलंपिक में भारत के लिए सबसे कम उम्र का पदक विजेता कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे कम उम्र का पदक विजेता जो है ये अमन सहरावत हैं। इसका डिटेल देखते हैं।
तो 9 अगस्त 2024 को पेरिस ओलंपिक में पुरुषों की संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर अमन सहरावत ओलंपिक में भारत के लिए सबसे कम उम्र के पदक विजेता बन गए हैं। ठीक है, इन्होंने 21 साल 24 दिन की उम्र में ये उपलब्धि हासिल की है। इससे पहले ये रिकॉर्ड किसके पास था? इससे पहले ये रिकॉर्ड पीवी सिंधु के नाम था, जिन्होंने 22 साल की उम्र में ये मेडल जीता हुआ था। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में पदक जीतने वाली सबसे कम उम्र की महिला जो है कौन है? पीवी सिंधु है। तो दोनों आपको ध्यान रखना है। पुरुष में कौन है? तो पुरुष में अमन सहरावत है और महिला में सबसे कम उम्र की कौन है? ये पीवी सिंधु अभी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 में पुरुष भाला फेंक में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता हुआ है? इन्होंने जो पदक जीता हुआ है ये रजत यानी सिल्वर गोल्ड, सिल्वर इसमें मेडल जीता हुआ है। इसके पहले वाले ओलंपिक में कौन सा जीता था उन्होंने? गोल्ड मेडल जीता हुआ था। तो डिटेल देखते हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 में नीरज चोपड़ा ने पुरुषों की भाला फेंक में 89.45 मीटर के सीजन के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ रजत पदक, रजत पदक इन्होंने जीता हुआ है। पेरिस ओलंपिक में सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए भारतीय हॉकी टीम ने किस टीम को हराया था? तो ये जो हराया है ग्रेट ब्रिटेन को हराया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। 4-2 से हराकर उन्होंने सेमीफाइनल में भारतीय हॉकी टीम पहुंची हुई थी। पेरिस ओलंपिक 2024 में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गोल्ड मेडल जो जीता हुआ है किसने जीता है? तो ये अरशद नदीम जी ने जीता है, जो कौन से देश के हैं? तो पाकिस्तान के हैं। इन्होंने ध्यान रखना 92.97 मीटर के थ्रो के साथ एक नया ओलंपिक रिकॉर्ड भी स्थापित कर, किया है और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि पाकिस्तान से पहले व्यक्तिगत ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता भी ये बन गए हैं। ओलंपिक के छल्ले यानी कि वलय किसका प्रतीक है? तो ओलंपिक के छल्ले या वलय जो प्रतीक हैं, ध्यान रखना ये महाद्वीप के प्रतीक हैं। डिटेल देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इसमें इसका डिजाइन पहले किसने तैयार किया था? तो डिजाइन 1913 में पीरे डी कुबर्तिन ने इसका डिजाइन बनाया हुआ था। और देखेंगे ये वाइट बैकग्राउंड पे फिर नीला कलर का, पीला, काला, हरा और लाल कलर का इसमें वलय है यानी छल्ले हैं, जो पृथ्वी पे पांच बसे हुए महाद्वीप एशिया, अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप और ओशनिया का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये देखिए पांच छल्ले हैं, ये पांच महाद्वीपों को ये प्रदर्शित करते हैं। किस भारतीय पहलवान को अधिक वजन के कारण पेरिस ओलंपिक में 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती फाइनल से अयोग्य घोषित कर दिया गया था? तो ये जो अयोग्य घोषित किया गया है ये विनेश फोगाट जी को किया गया है। तो इनके बारे में अगर देखा जाए तो 7 अगस्त 2024 को भारतीय पहलवान विनेश फोगाट को पेरिस ओलंपिक में करारा झटका लगा, जब उन्हें 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती वर्ग के फाइनल में 100 ग्राम अधिक वजन के कारण अयोग्य घोषित कर दिया गया। हालांकि इन्होंने अपील की हुई है यहाँ पे ओलंपिक समिति से कि उन्हें कम से कम सिल्वर मेडल तो जरूर दिया जाए। तो इसका फैसला भी जल्दी ही आने वाला है। जैसा ही इसका फैसला आता है हम लोग इसको अपडेट करेंगे।
ओलंपिक फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी? तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ओलंपिक फाइनल पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान जो बनी है ये विनेश फोगाट बनी है। इन्होंने सेमीफाइनल में क्यूबा की यूस्नेलिस गुजमैन लोपेस को पाँच जीरो से जीत के बाद ये उपलब्धि उन्होंने हासिल की हुई थी। वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? तो ये जो अध्यक्ष हो जाएंगे थॉमस बॉक हैं, जो कौन से देश के हैं? तो ये जर्मनी के हैं, है ना। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। और कौन से नंबर के हैं इसमें? तो ये 125वें। ओलंपिक में सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले पुरुष भारतीय शटलर कौन बने हैं? ये जो बने हैं लक्ष्य सेन बने हुए हैं, ठीक है। तो डिटेल देखते हैं। लक्ष्य सेन ने 2 अगस्त 2024 को ओलंपिक में सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले पुरुष भारतीय शटलर बन गए हैं। उन्होंने 2024 पेरिस ओलंपिक के क्वार्टर फाइनल में चीनी ताइपे के चो टीन जेन को उन्नीस इक्कीस, इक्कीस पंद्रह और इक्कीस बारह के स्कोर से हराया। स्वप्निल कुसले ने पेरिस ओलंपिक में किस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता हुआ है? तो इन्होंने जो कांस्य पदक जीता हुआ है ये आपको ध्यान रखना है, निशानेबाजी में जीता है, ठीक है। तो इन्होंने जो है पुरुषों की 50 मीटर राइफल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। पेरिस ओलंपिक का थोड़ा सा एक बार और देख लेते हैं इसमें। तो ये जो शुरुआत हुआ है 26 जुलाई से इसकी शुरुआत हुई थी और 11 अगस्त तक ये चला था। इसमें टोटल भारत के 117 एथलीट शामिल हुए थे और 140 इसमें कर्मचारी भी शामिल थे, ठीक है। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए 29 एथलीटों के साथ एथलेटिक्स टीम जो है सबसे बड़ा खेल समूह था। आगे इसका डिटेल और भी देखेंगे हम लोग लास्ट में। स्वतंत्र भारत में एक ही ओलंपिक खेल में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ये बनी है मनु भाकर जी, ठीक है। तो पहले अगर दे, देखा जाए तो पहले उन्होंने क्या किया है, तो 10 मीटर एयर पिस्टल में पहले एकल में इन्होंने ये कांस्य पदक जीता हुआ था और फिर सरबजोत सिंह के साथ 10 मीटर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा में भी उन्होंने कांस्य पदक जीता हुआ है। ऐसा करने वाली दो पदक जीतने वाली स्वतंत्र भारत की पहली भारतीय महिला बन गई हैं। जुलाई 2024 में किस भारतीय खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया है? ये सम्मानित किया गया है अभिनव बिंद्रा जी को। डिटेल देखते हैं तो उनकी उत्कृष्ट सेवाओं के लिए अभिनव बिंद्रा जी को 2024 22 जुलाई 2024 को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया। पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन रहे हैं? तो ये जो रहे हैं पीवी सिंधु और अचंता शरत कमल रहे हैं। ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में पदक जीतने वाले सबसे उम्रदराज भारतीय कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो है हो जाएंगे राजवर्धन सिंह राठौर। डिटेल देखते हैं तो उन्होंने 2004 में एथेंस ओलंपिक में 34 साल की उम्र में 6 महीने और 19 दिन की उम्र में डबल ट्रैप शूटिंग स्पर्धा में रजत पदक यानी सिल्वर मेडल जीता हुआ था, ठीक है। तो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में पदक जीतने वाले सबसे उम्रदराज महिला कौन है? तो ये हो जाएंगे मुक्केबाज मैरी कॉम। इन्होंने 29 साल 8 महीने और 15 दिन की उम्र में कांस्य पदक जीता हुआ था। दोनों फैक्ट आपको ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन थे? तो समापन समारोह में जो ध्वजवाहक थे इसमें कौन थे इसमें? तो ध्यान रखना इसमें ये हो जाएंगे पी आर श्रीजेश, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। लेकिन इनके साथ और कौन शामिल थे? मनु भाकर। ये दोनों जो हैं समापन समारोह में ध्वजवाहक रहे हैं। भारत ने 2024 पेरिस ओलंपिक में कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने टोटल 6 पदक जीते हैं, जिसमें से एक है आपका सिल्वर मेडल और 5 है आपका ब्रॉन्ज मेडल, यानी कि एक रजत पदक और 5 कांस्य पदक। ये पूरी लिस्ट है, है ना, जिसमें मनु भाकर, सरबजोत सिंह, स्वप्निल कुसाले, भारतीय हॉकी टीम, नीरज चोपड़ा और अमन सहरावत, इन्होंने भारत की तरफ से ये पदक जीते हुए हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किस देश ने जीता है? तो सर्वाधिक स्वर्ण पदक जो जीता हुआ है ये अमेरिका ने जीता है, टोटल 40 पदक जीता हुआ है, ठीक है, स्वर्ण पदक। और इसके अलावा अगर टोटल पदक की बात की जाए तो इसमें भी अमेरिका सबसे आगे है। डिटेल देखा जाए तो देखिए इसमें टोटल 40 स्वर्ण पदक है, है ना, और 44 सिल्वर मेडल है और 42 जो है ब्रॉन्ज मेडल है। टोटल 126 पदक जीता है अमेरिका ने। और उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है चाइना। चाइना ने भी स्वर्ण पदक के मामले मामले में अमेरिका की बराबरी की है इसने। पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक ध्यान रखना 71 रैंक है, है ना। तो बहुत इसमें पीछे भी भारत इसमें है, लेकिन धीरे धीरे सुधार हो रहा है इसमें, तो आगे उम्मीद है कि और भी मेडल भारत के पास आएंगे। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि भारत ने अब तक टोटल इकतालीस फोर्टी वन पदक जीते हुए हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं ओलंपिक खेल के बारे में, स्टैटिक जीके का। ओलंपिक खेलों की शुरुआत सात सौ छिहत्तर ईस्वी ईसा पूर्व में हुआ था और इसमें दुनिया भर के लगभग दस हज़ार एथलीट्स इसमें हिस्सा लेते हैं। इसमें लगभग तीस सेल, तीस खेल शामिल होता है और इसका उद्देश्य है विश्व शांति और एकता को बढ़ावा देना। इसमें टोटल पांच रंगों के वलय होते हैं। थोड़ी देर पहले हम लोग देख भी चुके हैं कि कौन-कौन से महाद्वीप को ये प्रदर्शित करते हैं। इसके अलावा इसमें तीन मेडल दिए जाते हैं, स्वर्ण यानी गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल। इसका आयोजन जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा कराया जाता है और ये जो होता है आपका ओलंपिक खेलों के समापन समारोह में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अगले ओलंपिक खेलों के लिए मेजबान शहर की घोषणा की जाती है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई है? तो 23 जून अठारह सौ चौरानवे को इसकी स्थापना की गई है। ओलंपिक का मूल आदर्श वाक्य क्या था? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सिटियस, अल्टियस और फोर्टियस। इसका अर्थ होता है तेज, ऊंचा और मजबूत। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ध्यान रखना है, 2024 ओलंपिक दिवस का विषय यानी थीम क्या है? Let's move and celebrate. Paris Olympic कब से कब तक चालू हुआ है 2024 का? 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त 2024 तक।
ठीक, इसमें 117 एथलीट, 140 सहायक कर्मचारी भारत की ओर से गए हुए थे। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए 29 एथलीटों के साथ ये एथलेटिक्स टीम जो है सबसे बड़ा समूह है, हम लोग देख चुके हैं। और आधुनिक ओलंपिक का जनक किसे कहा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पियरे डी कुबेर्टियन को। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ठीक है, और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf link मैंने दिया हुआ है, तो आप लोग वहाँ से इसको ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई आपको दिक्कत जाती है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे भी आप मैसेज कर देंगे तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से डायरेक्ट व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा धीरे-धीरे हम लोग सभी टॉपिक वाइज current affairs को कवर कर रहे हैं। और अगर आप लोग कमेंट करें, अगर आप लोग वीकली करंट अफेयर भी चाहेंगे, वीकली और मंथली करंट अफेयर भी, तो कमेंट करेंगे तो इसको भी हम लोग कराने की कोशिश करेंगे। Thank you everyone, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद, जय हिंद।